रव्वा सभे के प्रणामबा देश्वा खातीर, बिहार खातीर, गाउं के जीनगी के आसान बनावे खातीर, और व्यवस्ता मजबूत करे खातीर मच्री उत्पादन, डेईरी, पशुपालन और क्रिशिक शेत्रे में पढ़ाई और रिसर्चे जुडले सेंक्णन करवड रुपया के योजना के सिलान्यास और लोकारपन बैल हुआ एकरा खातीर, सव से बिहार के भाई बहन लोगन के अंगाब बदाई देतने बिहार के गवणर फागु चवान जी, मुखमंत्री स्रिमार नितिश कुमार जी, केंद्रिय मंत्री परिशत के मेरे सासरी स्रिमार गिर्राज जी, कैलास चोधरी जी, प्रताप चंदर सारंगी जी, संजीव बालियान जी, बिहार के उपमुखमंत्री भाई सुसील जी, बि जिन्हार विदान सभाग अज्यक्षे, सिमार विजय चौधरी जी, राज मंत्री मंदल के अन्य सदस्य गंड, साउसत गंड, विदायक गंड और मेरे प्रिय साथियों। आज जितनी भी ये योजनाय शुरू हुई है, उनके पीछे की सोच ही यही है, कि हमारे गाउं 21 वी सदी के भारत, आत्म दिर भर भारत की ताकत बने, उर्जा बने। कोशिच यह है, कि अब इस सदी में, ब्लू रिवोलुशन, यानि मचली पालन से जुड़े काम, वाइट रिवोलुशन, यानि डेरी से जुड़े काम, स्वीट रिवोलुशन, यानि शहद उत्पादन से जुड़े काम, हमारे गाउं को और सम्रुद्द और ससक्त करें। पत्से संपदा योजना इसी लक्ष को ध्यान में रखकर बनाई गई है। आज देश के 21 राज्यों में इस योजना का शुभारंब हो रहा है। अगले 4-5 वर्सों में इस पर 20,000 करोड रुपिये से जादा खर्च किये जाएंगे। इस में से आज 1700 करोड रुपिये का काम शुरू हो रहा है। इसी के तहत ही बिहार के पटना, पुर्णिया, सितामडी, मधेपुरा, किसन गंज और समस्तिपुर में अनेक सुभिदाओं का लोकारपन और सिलान्यास किया गया है। इससे मचली उत्वादकों को नया इंफास्रेक्टर मिलेगा, आधुनिक उपकरन मिलेंगे, नया मार्केट भी मिलेगा। इसे खेती के साथ ही अन्य माद्यमों से भी कमाई का आउसर बढ़ेगा। साथियों, देश के हर हिस्से में विशेश तोर पर समंदर और नदी किनारे बसे क्षित्रों के में मचली के व्यापार कारोबार को ध्यान में रखते हुए, पहली बार देश में इतनी बड़ी व्यापक योजना बनाई गई है। आजहाती के बाद इस पर जितना निवेश हुआ, उनसे भी कई गुना जादा निवेश प्रधान मंत्री मत्स संपधा योजना पर किया जा रहा है। और जब अभी गीराज जी बता रहे थे, तो शायद ये आंकडों सुनकर के भी कईयों को अच्रज लगेगा कि ऐसे चला था, लेकिन जब आप हकिकत जानेंगे तो आपको लगेगा कि ये सरकार कितने कितने क्षेत्रों में, कितने कितने लोगों की भलाई के लिए, कैसे कै से लंबी योजना के कामों को आगे बढ़ा रही है, देश में मचली से जुड़े व्यापार कारेबार को देखने के लिए, अब अलग से मंत्रालै भी बनाया गया है, इससे भी हमारे मच्वारिय साथियों को मचली के पालन और व्यापार से जुड़े साथियों को हो रही है, लक्ष ये भी है कि आने वाले 3-4 साल में मचली निदिया को दो गुना किया जाएं, इससे सिर्फ फिशरिस सेक्टर में ही रोजगार के लाखों नए अवसर पैदा होंगे, अभी जीन साथियों से मैं बात कर रहा था, उनसे समवात के बाद तो मेरा विश्वास और ज्यादा बढ़ गया है, जब मैंने राजू का विश्वात देखा और मैंने भाई प्रजेश जी से बाते की, भाई जोती मंडल से बाते की, और बेटी मोनी का, देखिए कितना विश्वात जलगता है, साथियों मचली पालन बहुत कुछ साब पानी की उपलबदादा पर निर्भर करता है, इस काम में गंगा जी को स्वच्च और निर्भल बनाने के मिशन से भी मदद मिल रही है, गंगा जी के आसपास बसे इलाकों में, रीवर ट्रांसपोर्ट को लेकर जो काम चल रहा है, उसका लाब भी फिसरी सेक्टर को मिलना तय है, इस पंदरा अगस को, जिस मिशन डॉल्फिन की गोशना की गई है, वो भी फिसरी सेक्टर पर अपना स्वाभाविक प्रभाव, यह एक प्रकार से बाय प्रोड़क्ट मदद, एक्स्ट्रा बेनिपीट, यह होने ही वाला है, मुझे पता चला है, कि हमारे नितिश बाबुजी, इस मिशन से ज जंग्या बढ़ेगी, तो इसका लाब गंगा तड़के लोगों को तो बहुत मिलने वाला है, सभी को मिलने वाला है, साथियों, नितिश जी के नेत्रुत्व में, बिहार में गाउं गाउं, पानी पहुंचाने के लिए बहुत प्रसंसुनी यह काम हो रहा है, चार-पांच साल पहले बिहार में सिर्फ दो प्रतिशत घर पीने के साथ पानी की सप्लाई से जुड़े थे, आज यह आंकड़ा बढ़कर सत्तर प्रतिशत से अधिक हो गया है, इस दोरान करीब करीब डेड़ करोड घरों को पानी की सप्लाई से जोड़ा गया है, नितिश जी के इस अभ्यान को अब जल जीवन मिशन से नई ताकत मिली है, मुझे जानकारी दी गई है कि कोरोणा के इस समय में भी बिहार में करीब साथ लाख घरों को नल से जल मिलना सुनिशित किया गया है, ये वाकई बहुत बड़ी उपलब्दी है, ये इस बात का भी उदारण है कि इस संकट कान में, जब देश में लगभग सब कुछ थम गया था, तब भी हमारे गावों में किस तरह एक आत्म विश्वात के साथ काम चलता रहा, ये हमारे गावों की ही ताकत है कि कोरोना के बावजूत, अनाज हो, फल हो, सबजिया हो, दूद हो, जो भी आवश्रक चीज़े थी, मंडियों तक, डेरियों तक, बिना किसी कभी तकलीप के बिना वो आता ही रहा, लोगों तक पहुंचता ही रहा, साथियों, इस दवरान अन्न उत्पादन हो, फल उत्पादन हो, दूद का उत्पादन हो, हर प्रकार से बंपर परदावर हुई है, यही नहीं सरकारों ने डेरी उद्योग ने भी इस मुश्किल परिस्तिती के बावजूद रिकॉर्ड खरीद भी की है PM किसान सम्मान निदी से भी देश के 10 करोड से जादा किसानों के बैंक खातों में सीधा पैसा पहुचाया गया है इसमें करीब करीब 75 लाँ किसान हमारे बिहार के भी है साथियों जब से ये योजना शुरू ही है तब से अब तक करीब 6,000 करोड रुपिये बिहार के किसानों के बैंक खातों में जमा हो चुके हैं ऐसे ही अनेक प्रयासों के कारण गाउं पर इस वैश्विक महामारी का प्रभाव हम कम से कम रखने में सफल हुए है ये काम इसलिए भी प्रसंस नहीं है क्योंकि बिहार कोरोना के साथ-साथ बाड की विभीश का भी भादूरी से सामना कर रहा है साथियों कोरोना के साथ-साथ भारी बरसात और बाड के कारण बिहार समेत आसपाक्षेक्षित्रों में जो स्थिती बनी है उससे हम सभी भली भाती परिचित है राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों का प्रयास है कि राहत के कामों को तेज गती से पूरा किया जाए इस बात पर बहुत जोर दिया जा रहा है कि मुप्त राशन की योजना और प्रदान मंत्री गरीब कल्यार रोजगार अभियान इसका लाप बिहार के हर जरुरत मन साथी तक पहुँचे बाहर से गाउं जो लोटे हुए हमारे स्रमिक परिवार है उन तक पहुँचे इसलिए ही मुप्त राशन की योजना को जून के बाद वैसे वो जून महिने में पूरा होना था लेकिन जून के बाद दिपावली और छट पुजा तक उसको बढ़ा दिया गया है साथियों कोरोना संकट के कारण शहरों से लोटे जो स्रमिक साथी है उन में से अनेक साथी पशुपालन की तरब बढ़ रहे हैं केंद्र सरकार और विहार सरकार की अनेक योजनाओं से उनको पूत्सान भी मिल रहा है मैं ऐसे साथियों को कहूंगा कि आज जो कदम आप उठा रहे हैं उसका भविश उजवल है मेरे शब्द लिखकर के रखे आप जो कर रहे हैं इसका भविश उजवल है सरकार का ये निरंतर प्रयास है कि देश के डेरी सेक्टर का विस्तार हो नए प्रोडक्स बने नए इनोवेशन्स हो जिससे किसान को पशु पालकों को ज़्यादा आए मिले इसके साथ इस बात भर भी फोकस किया जा रहा है कि देश में ही उत्तम नसल के पशु तयार हो उनके स्वाथ की बहतर व्यवस्ता हो और उनका खान पान स्वच्च हो पोशक हो इसी लक्ष के साथ आजदेश के पचांस करोड से ज़्यादा पशु धन को खुर पका और मुह पका जैसी बिमारियों से मुक्त करने के लिए मुक्तर टीका करन अभ्यान चल रहा है पशुओं को बहतर चारे के लिए भी अलग-अलग योजनाओं के तहट प्रावधान किये गए हैं देश में बहतर देशी नस्लों के विकास के लिए मिशन गोकुल चल रहा है एक वर्ष पहले ही देश व्यापी कृत्रिम घरबाधान कारकम शुरू किया गया था जिसका एक चरण आज पूरा हो चुका है साथियों बिहार अब उत्तम देशी नस्लों के विकास को लेकर देश का एक प्रमूख सेंटर बन रहा है राष्ट्रिय गोकुल मिशन के तहट आज पूर्णिया पत्ना बरोनी में जो आधूनिक सुविधाय बनी है उससे डेरी सेक्टर में बिहार की स्थिती और मजबुत होने वाली है पूर्णिया में जो सेंटर बना है वो तो भारत के सबसे बड़े सेंटरों में से एक है इससे सिर्फ बिहारी नहीं पूर्वी भारत के बड़े हिस्षे को बहुत लाब होने वाला है इस केंद्र से बच्छोर और रेड़ पुर्णिया जैसी बिहार की देशी नस्लों के विकास और सवरक्षन को भी और ज्यादा बढ़ावा मिलेगा साथियों एगो गाय सामान्य तह एक साल में एक बच्चा देवली लेकिन IVF तक्निक से एक गाय की मदद से एक साल में अनेकों बच्चा प्रयोक शाला में हो रहलबा हमार लक्ष ये तक्निक के गाउं गाउं तक पहुचावे के बाद साथियों पश्चुओं की अच्छी नस्लों के साथ ही उनकी देखरेक और उसको लेकर सही बैज्यानिक जानकारी भी उतनी ही जरूरी होती है इसके लिए भी बीते सालों से निरंतर टक्नलोजी का उप्योग किया जा रहा है इसी कड़ी में आज इगोपाला एप शुरू किया गया है इगोपाला एप एक ऐसा ओनलाइन डिजिटल माध्यम होगा जिससे पशूपालकों को उन्नत पशूधन को चुनने में आसानी होगी उनको बिचोलियों से मुक्ति मिलेगी ये एप पशूपालकों को उत्पादक्ता से लेकर उसके स्वास्त और अहार से जुड़ी तमाम जानकारिया देगा हमारे किसान को ये पता चल पाएगा कि उनके पशूधन को कब क्या जरूरत है और अगर वो बिमार है तो उसके लिए सस्ता इलाज कहां उपलब्द है यही नहीं ये एप पशू आधार से भी जोड़ा जा रहा है जब ये काम पूरा हो जाएगा तो ये गोपला एप में पशू आधार नमर डालने से उस पशू से जुड़ी सारी जानकारी आसानी से मिल जाएगी इससे पशू पालोकों को जानवर खरिद्ने बेचने में भी उतनी ही आसानी होगी तातियों क्रशी हो पशू पालन हो मचली पालन हो इन सब का विकास और तेजी सो हो इसके लिए वैज्यानिक तोर तरीकों को अपनाना और गाउं में आदूनिक इंफाचक्चर बनाना बहुत ही आवशक है बिहार तो वैसे भी क्रिस्ची से जुड़ी पढ़ाई और रिसर्च का अहम सेंटर रहा है दिल्ली में यहां हम लोग पूसा पूसा सुनते रहते बहुत ही कम लोगों को पता है कि असली पूसा दिल्ली में नहीं बलकि बिहार के समस्तिपूर में है और यहां वाला तो एक तरह से उसका जुड़गा भाई है साथ्यों गुलामी के कालखंड में ही समस्तिपूर के पूसा में राष्ट्रियस तरका एग्रिकल्चर रिसर्च सेंटर खुला था आजादी के बाद डॉक्टर राजेंदर प्रशाद और जननायक करपूरी ठाकूर जैसे विजनरी नेताओं ने इस परंपरा को आगे बढ़ाया इनी के प्रयाशों से प्रेणा लेते हुए साल 2016 में डॉक्टर राजेंदर प्रशाद करशी विश्विध्यालय को केंद्रिय विश्विध्यालय के रुपे माननेता दी गई इसके बाद इस उनिवर्सिटी में और उसके तहट चलने वाले कॉलेज़ों में कॉर्सिस का भी और सुविधाओं का भी व्यापक विस्तार किया गया है चाहे मोतिहारी में एग्रिकल्चर और फोरेश्ट्री का नया कॉलेज हो पूसा में स्कूल ऑफ एग्री बिजनेस एंड रूरल मेनेजमेंट हो बिहार में कृसी विज्ञान और कृसी प्रबंदन की पढ़ाई के लिए सिक्ष्या विवस्ताओं को और बजबूत किया जा रहा है इसी काम को और आगे बढ़ाते हुए स्कूल ऑफ एग्री बिजनेस एंड रूरल मेनेजमेंट की नई बिल्डिंग का उदगाटन हुआ है साथी नए होस्टेल, स्टेडियम और गेस्थाउस का भी आज सिलान्यास किया गया है साथियों क्रिशिक छेत्र की आधुनीक जरूरतों को देखते हुए पिछले पांच-छे वरसों से देश में एक बड़ा अभियान जारी है छे साल पहले जहां देश में जिर्फ एक केंद्रिय क्रिशी भी से विद्धा ले था वहीं आज देश में तीन-तीन सेंट्रल अग्रिकल्चर उनिवर्सिटी है यहां बिहार में जो बाड हर साल आती है उसे खेती किसानी को कैसे बचाया जाए इसके लिए महत्मा गांधी रिसर्च सेंटर भी बनाया गया है ऐसे ही मोतिपूर में मचली से जुड़ा रिजिनल रिसर्च एंड ट्रेनिंग सेंटर मोतिहारी में पसुपालन से जुड़ा क्रशी और डेरी विकास केंद्रा ऐसे अनेक संस्तान क्रुशी को विज्ञान और तक्रिक से जोड़ने के लिए शुरू किये गए है साथियों अब भारत उस्थिती की तरफ बढ़ रहा है जब गाउं के पास ही ऐसे क्लस्टर बढ़ेंगे जहां फूड प्रोसेसिंग से जुड़े उद्योग भी लगेंगे और पास ही उससे जुड़े रिसर्च सेंटर भी होंगे यानि एक तरसे हम कह सकते हैं जय किसान, जय विज्ञान और जय अनुसंधान इन तीनों की ताकत जब एक जुड होकर काम करेगे तब देश के ग्रामिन जीवन में बहुत बड़े बड़लाव होने तय है बिहार में तो इसके लिए बहुत संभावनाय है यहां के फल चाहे वो लीची हो, जरदालू आम हो, आमला हो, मखाना हो या फिर मदूबनी पेंटिंग्स हो ऐसे अनेक प्रोड़क्ट बिहार के जिले जिले में हैं हर एक जिले के अपनी पहचान है हमें इन लोकल प्रोड़क्स के लिए और ज्यादा वोकल होना है हम लोकल के लिए जीतना वोकल होंगे उतना ही बिहार आत्मनिर्भर बनेगा उतना ही देश आत्मनिर्भर बनेगा साथियों मुझे खुशी हैं कि बिहार के युवा विशेश तोर पर हमारी बहने पहले से ही इसमें सरानिय योगदान दे रही है स्री विधी धान की खेती हो लीज पर जमीन लेकर सबजी उगाना हो अज्योला सहीत दूसरी जैविक खादों का उप्योग हो कृशी मिशिनरी से जुड़ा हाइरिंग सेंटर हो बिहार की स्तिरी शक्ति भी आत्मि निर्वर भारत अभ्यान को ताकत देने में आज आगे है पुरणिया जिले में मक्का के व्यापार से जुड़ा अरण्यक एप्पियो और कोशिक शेत्र में महिला डेरी किसानों की कौशी की मिल्क प्रोडूशर कम्पनी अब तो हमारे ऐसे उत्सावी वाओं के लिए बहनों के लिए केंद्र सरकार ने विशेष फंड भी बनाया है एक लाग करोड रुपिय की इस इंफासेक्टर फंड से ऐसे एप्पियो कुरुशी उत्पादक संगों को सहकारी समूओं को गाओं में भंडाराण, कोल स्टोरेज और दूसरी सुविधाएं बनाने के लिए आर्थिक मदद आसानी से मिल पाएगी इतना ही नहीं हमारी बहनों के जो स्वयम सहायता समू है उनको भी अब बहुत मदद दी जा रही है आज बिहार में स्तिती ये है कि वर्थ 2013-14 की तुलना में अब स्वयम सहायता समू को मिलने वाले रण में 32 गुणा की वृद्धी हुई है ये दिखाता है कि देश को, बैंकों को, हमारी बहनों के सामर्थ पर उनकी उद्धम शिल्ता पर कितना भरोसा है साथियों, बिहार के गावों को, देश के गावों को आत्मन निर्वर भारत का अहम कैंद्र बनाने के लिए हमारे प्रयास लगातार बढ़ने वाले है इन प्रयासों में बिहार के परिश्रमी साथियों का रोल भी बहुत बड़ा है और आपसे देश को उम्मिदे भी बहुत अधीत है बिहार के लोग देश में हो या विदेश में अपने परिश्रम से, अपनी प्रतिभा से अपना लोहा मनवाते रहे हैं मुझे विश्वास है कि बिहार के लोग अब आत्मन निर्भर बिहार के सपने को पूरा करने के लिए भी निरंतर इसी तरह काम करते रहेंगे विकास योजनाओं की सुरुवात के लिए मैं फिर से एक बार बहुत बहुत बधाई देता हूँ लेकिन एक बार फिर से मैं अपनी भावनाय प्रगट करूँगा मेरी आप से कुछ अपेख्षाएं हैं वो बताऊंगा और मेरी अपेख्षा यही है मास्क और दोगज की दूरी के नियम का पालनन अवश्य करिए सुरक्षित रहिए स्वस्त रहिए अपने घर में बड़ी आयू के जो परिवार के जना है उनको बराबर समाल के रखिए यह बहुत अवश्यक है कोरोना को लाइट मत लिजिए और हर नागरिक को क्योंकि हमारे पास वैज्ञानिकों के द्वारा वैक्षिन जब आए तब आए लेकिन यह जो सोशल वैक्षिन जो है वो कोरोना से बचने का उत्तम उपाए है बचने का यही रास्ता है और इसलिए दोगज की दूरी, मास, कहीं पर थूकना नहीं बुजुर्गों की चिंता करना इन विश्वयों को मैं बार बार याद कराता हूँ आज आपके बीच आया हूँ फिर से याद कराता हूँ मैं फिर एक बार आपके बीच आने का मोका मिला मैं बहुत बहुत राज्य सरकार का हमारे गिर्राजी का सब का धन्यवाद करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद